नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ एक नया चैप्टर सरलीकरण, जिसको इंग्लिश में कहा जाता है सिंप्लीफिकेशन। दोस्तों, ये एक बहुत ही अच्छा चैप्टर है, इसमें से क्वेश्चंस भी आते हैं। बैंक हो, चाहे रेलवे हो, चाहे आपका पॉलिटेक्निक हो, चाहे यूपीपी हो, आपका कोई भी परीक्षा हो, सब में ये चैप्टर से क्वेश्चन पूछा जाता है। तो हम लोग इस चैप्टर का बेसिक क्वेश्चंस करेंगे, एकदम बेस से शुरू करेंगे, ताकि कोई भी कमज़ोर से भी कमज़ोर बच्चा इस चैप्टर को आसानी से कर सके। इस चैप्टर में हम लोग एक नियम पढ़ेंगे, BODMAS का रूल, BODMAS का नियम पढ़ेंगे, जिसमें हम लोग ये देखेंगे कि ब्रैकेट, मल्टीप्लिकेशन, एडिशन, सब्ट्रैक्शन जो भी कुछ दी हुई हैं, इनमें से पहले किसको सॉल्व किया जाता है, किस रूल से कैसे इसको सॉल्व किया जाता है स्टेप बाय स्टेप, ताकि हमारा क्वेश्चन गलत ना हो और सही हमारा आंसर हम लोग निकाल सकें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, अभी तक आप लोग अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया इस चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ इसको शेयर करें। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले हम लोग देखेंगे BODMAS का नियम। इसमें क्या होता है दोस्तों, इसको BODMAS, ये जो BODMAS है इसका फुल फॉर्म क्या होता है, बी मतलब होता है ब्रैकेट, जिसको हिंदी में बोला जाता है कोष्ठक। अब कोष्ठक कितने प्रकार के होते हैं, चार तरह के होते हैं। एक तो ये हो गया बार ब्रैकेट, बार कोष्ठक इसको बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद दूसरा वाला होता है छोटा कोष्ठक है ये, उसके बाद तीसरा है ये मझला कोष्ठक, चौथा है बड़ा कोष्ठक। ये तो बी हो गया। उसके बाद ऑफ मतलब होता है का, ठीक। अगला है हमारा डी, डी मतलब डिवीजन, जिसको हिंदी में बोला जाता है भाग, इस तरीके से साइन दिया रहेगा। अगला हमारा है मल्टीप्लिकेशन, मतलब कि गुणा। अगला है एडिशन, यानी कि योग या जोड़। अगला है हमारा एस, एस मतलब सब्ट्रैक्शन यानी घटाओ। दोस्तों, जो भी आपका क्वेश्चन दिया रहेगा आपको इसी क्रम में ही क्वेश्चन को सॉल्व करना है। सबसे पहले आपको ब्रैकेट सॉल्व करना है। ब्रैकेट का क्रम ये होगा, पहले बार ब्रैकेट, उसके बाद छोटा ब्रैकेट, उसके बाद मझला ब्रैकेट और सबसे बाद में आपको बड़ा कोष्टक सॉल्व करना है। इन सबको सॉल्व करने के बाद आपको ऑफ, ऑफ अगर दिया हुआ है तो उसको सॉल्व करना है। अगला जो हमारा स्टेप होगा वो डिवीजन, डिवीजन को सॉल्व करना है, फिर मल्टीप्लिकेशन को सॉल्व करना है, उसके बाद आपको जोड़ना है, बाद में घटाना है। आपको आगे पीछे नहीं करना है, जैसे ये नियम कहता है वैसे ही आपको क्वेश्चन को सॉल्व करते हुए चला जा, चले जाना है, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं एक क्वेश्चन जिससे मैं आपको ये समझाऊंगा कैसे ये नियम जो है लगाया जाता है। दिया हुआ है 8.7 माइनस दिया हुआ है और ये कैपिटल ब्रैकेट है, बड़ा ब्रैकेट है, six point seven point six minus मझला कोष्टक है 6.5, माइनस छोटा कोष्टक है 5.4, उसके बाद माइनस है 4.3 माइनस टू दिया हुआ है और इस पे बार ब्रैकेट लगा है, छोटा कोष्टक बंद कर दिया, मझला कोष्टक बंद कर दिया, उसके बाद क्या बड़ा कोष्टक बंद कर दिया। इसको आपको सॉल्व करके इसका आपको उत्तर निकालना है, सरलतम रूप इसका लिखना है, ठीक है। तो चलिए सॉल्यूशन देख लेते हैं इसका क्या आएगा। सबसे पहले इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें क्या करना है, BODMAS रूल लगाना है। इसमें क्या है, केवल ब्रैकेट है और माइनस का चिन्ह है। तो सबसे पहले आपको क्या सॉल्व करना है, यहाँ से देखेंगे बी ब्रैकेट, ब्रैकेट जहाँ जहाँ होगा पहले उसको सॉल्व करना है, ठीक है। तो चलिए ये सबसे पहले हमें कोष्टक को सॉल्व करना है, जिसमें कोष्टक में ये एक बार कोष्टक भी दिया हुआ है। तो सबसे पहले इसको सॉल्व करेंगे। ये कोष्टक के बाहर है, माइनस का जो साइन है वो कोष्टक के बाहर है। कोष्टक के अंदर क्या है, four point three minus two, तो ये क्या हो जाएगा 2.3, इसका वैल्यू क्या हो जाएगा 2.3। और 2.3 आगे माइनस है तो उसके बाद इसको सॉल्व करने के बाद हमें छोटा ब्रैकेट सॉल्व करना है। तो ये 5.4 माइनस टू पॉइंट थ्री क्या हो जाएगा, 5.4 माइनस टू पॉइंट थ्री क्या हो जाएगा, three point three point one हो जाएगा। तो क्या लिखेंगे यहाँ, eight point seven minus seven point six minus मझला कोष्टक सिक्स पॉइंट फाइव माइनस, इन सब के जगह क्या लिखेंगे, यहाँ से हो जाएगा two point three, two point three में से 5.4 निकलेगा, क्या बचेगा 3.1, ठीक। मझला कोष्टक लग गया, बड़ा कोष्टक लग गया। अब इसके बाद हम क्या सॉल्व करेंगे, मझला कोष्टक सॉल्व करेंगे। बड़ा कोष्टक को ऐसे लिख देते हैं, इसको क्या लिखेंगे इसके जगह पे 6.5 में से 3.1 निकलेगा, क्या बचेगा 3.4, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लेंगे। अब बताइए इसको सॉल्व करेंगे जब 7.6 में से 3.4 निकलेगा, क्या बचेगा 4.2, 4.2 यानी 8.7 माइनस 4.2। अब इसको सॉल्व करके क्या आ जाएगा आंसर हमारा 4.5, ये हमारा क्या हो जाएगा आंसर हो जाएगा, ठीक है। इस तरीके से हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन करते हैं, एक और हम लोग नियम देखेंगे, उसमें क्या रहेगा, जैसे दिया हुआ है twenty five into sixty three divide के साइन है seven plus twenty seven minus two, इसका क्या निकालना, मान निकालना। मैं ऑप्शन लिख देता हूँ, ए ऑप्शन दिया हुआ है 230, बी ऑप्शन दिया हुआ है 210, सी ऑप्शन दिया हुआ है 240 और डी ऑप्शन दिया हुआ है 250। इसको सॉल्व करना है, सॉल्यूशन देखते हैं। आप लोग वीडियो को पॉज करके इसको सॉल्व करिए, फिर आंसर मिलाइए, जल्दी से करिए। देखिए इसमें BODMAS रूल लगाएंगे तो हम BODMAS रूल में क्या है, सबसे पहले B O D M A S. अब इस क्वेश्चन को करने के लिए हमें BODMAS रूल लगाना है, ठीक है। इस क्वेश्चन में ब्रैकेट तो दिया नहीं है, ऑफ भी नहीं दिया हुआ है, डिवीजन का साइन दिया है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, डिवीजन वाला हम सॉल्व करेंगे ना, हम गुणा वाला पहले सॉल्व करेंगे ना प्लस वाला, पहले ये डिवीजन को सॉल्व करेंगे। तो सात को तिरसठ से भाग देंगे, क्या बचेगा यहाँ सात नवा तिरसठ यानी पच्चीस गुणे नौ, इसके जगह क्या लिखेंगे हम, सात नौ तिरसठ नौ लिखेंगे, और फिर उसके बाद गुणा को सॉल्व करेंगे क्योंकि डिवीजन के बाद मल्टीप्लिकेशन है, तो पच्चीस गुणे नौ क्या होता है दो सौ पच्चीस, यहाँ लिखेंगे दो सौ पच्चीस, अब प्लस, अब इसको माइनस कर देते हैं, यहाँ प्लस है यहाँ माइनस है, तो सत्ताईस माइनस दो क्या हो जाएगा पच्चीस, क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस और पच्चीस दो सौ पचास, यह हमारा आंसर हो जाएगा, डी ऑप्शन हो जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दिया हुआ है टू माइनस मझला कोष्टक थ्री माइनस छोटा कोष्टक four minus three minus two, ये क्या है बार ब्रैकेट है, छोटा कोष्टक बंद हुआ, मझला कोष्टक क्या हुआ बंद हुआ। अब इसके बाद इसका सॉल्यूशन देखते हैं, ठीक है। ऑप्शन इसका भी दिया हुआ है, मैं ऑप्शन बोल देता हूँ, लिख नहीं पाया, मैं बोल देता हूँ। दो, पहला ऑप्शन दिया है, ए ऑप्शन दिया है दो दिया है, बी ऑप्शन तीन दिया है, लिख देता हूँ मैं, चलो ए ऑप्शन दो, बी ऑप्शन तीन, सी ऑप्शन वन और डी ऑप्शन दिया है चार। चलिए इसका सॉल्यूशन देखते हैं। पहले सबसे पहले हमें क्या ब्रैकेट सॉल्व करना, क्योंकि यहाँ ब्रैकेट दिया हुआ है तो ब्रैकेट में भी हमें क्या बार ब्रैकेट सॉल्व करना है। थ्री माइनस टू ये ब्रैकेट के बाहर है, थ्री माइनस टू वन हो जाएगा, फोर माइनस वन, फिर ब्रैकेट जो है मझला, सॉरी बार ब्रैकेट को सॉल्व करने के बाद छोटा ब्रैकेट सॉल्व करना है, ये वन आ गया, फोर माइनस वन थ्री हो गया, यानी छोटे कोष्टक में क्या आ गया थ्री आ गया, फिर मझले कोष्टक में क्या बचा थ्री माइनस थ्री जीरो, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा टू माइनस जीरो यानी टू, इसका आंसर हो जाएगा, लिखना ही नहीं पड़ा, ठीक है, ये ऑप्शन, ठीक है, समझ में आ गया। एक बार और मैं बता देता हूँ, इसमें क्या करेंगे, सबसे पहले हम बार ब्रैकेट को सॉल्व करेंगे, तो बार ब्रैकेट में ये ब्रैकेट के बाहर है, माइनस ब्रैकेट के बाहर है, तो थ्री माइनस टू वन हो गया, फोर माइनस वन थ्री हो गया, उसके बाद थ्री माइनस थ्री जीरो हो गया, टू बचा, ये हमारा क्या हो जाएगा दो उत्तर हो जाएगा, ए ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। दिया हुआ है मॉड में two into two minus three into two minus four into two, mod में इसका मान निकालना है, ए ऑप्शन दिया हुआ है, इसका ऑप्शंस लिख देता हूँ eleven, B option ten, C option क्या है नाइन और डी ऑप्शन दिया है एट। ठीक है, इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, चलिए आगे चलते हैं, ठीक, सॉल्यूशन देखते हैं। ठीक है, इसमें हम क्या लगाएंगे, BODMAS रूल लगाएंगे। सबसे पहले हमें मल्टीप्ली सॉरी सबसे पहले हमें क्या ब्रैकेट सॉल्व करना है, ब्रैकेट इसमें दिया हुआ नहीं है, ये क्या है हमारा मॉड है, ठीक है, यानी कि जो भी हमारा आंसर निकल के आएगा वो प्लस में आएगा, चाहे अंदर हमें सॉल्व करके प्लस मिले चाहे माइनस मिले, फाइनल जो उत्तर लिखना है हमें क्या प्लस में लिखना है, ठीक है। उसके बाद ऑफ भी नहीं दिया हुआ है, का भी कहीं नहीं दिया है, डिवीजन भी कहीं नहीं दिया है, मल्टीप्लिकेशन दिया है और क्या सब्ट्रैक्शन दिया है। तो सबसे पहले किसको सॉल्व करेंगे, मल्टीप्लिकेशन को। ये एक मल्टीप्लिकेशन इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। ये क्या हो जाएगा दो दूना चार, माइनस तीन दूना छः माइनस चार दूना आठ, ये क्या हो जाएगा? आठ छः आठ छः क्या हो जाएगा? चौदह, चार माइनस चौदह क्या हो जाएगा? माइनस का दस, मॉड लगा है, माइनस का दस आ गया, मॉड लगा है तो क्या हो जाएगा? दस उत्तर हो जाएगा हमारा। मॉड क्या करता है? प्लस बना देता है, तो क्या कौन सा उत्तर हो जाएगा? बी ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? उत्तर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ठीक है, क्वेश्चन दिया हुआ है वन बाई थ्री, डिवाइड का साइन है, two by three plus four by three into five by three six by three. अब देखिए यहाँ क्वेश्चन आ गया का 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 सात बटे तीन, इसका क्या निकालना, मान निकालना है आपको, वैल्यू फाइंड करना है। ठीक है, और ऑप्शन है आपके पास माइनस एक सही सत्रह बटा अट्ठारह, बी ऑप्शन है माइनस सत्रह बटा अट्ठारह, सी ऑप्शन है माइनस ग्यारह बटा अट्ठारह और डी ऑप्शन है माइनस तेरह बटा अट्ठारह। इसका क्या सॉल्यूशन देखते हैं। ठीक है, चलिए सबसे पहले हम BODMAS का रूल लगाएंगे। BODMAS के रूल में क्या होता है, मैं यहाँ लिख भी देता हूँ, B O D M A S, bracket है नहीं, ऑफ है, तो इसके बाद क्या कुछ नहीं करेंगे। सबसे पहले हम ऑफ यानी का, का वाला हम सॉल्व करेंगे, यानी छः बटे तीन का सात बटे तीन हम इसका निकालेंगे। का मतलब होता है गुणा करना, यानी कि हम इसको ऐसे लिख सकते हैं एक बटे तीन है, ठीक है, भाग है, ठीक है, चलिए लिख देते हैं एक स्टेप, दो बटा तीन है प्लस चार बटा तीन गुणे पाँच बटा तीन माइनस छः बटा जो तीन है इसका का मतलब गुणा हो जाएगा सात बटा तीन। पहले इसी को सॉल्व करना है, ठीक है, तो क्या हो जाएगा एक बटा तीन, ठीक। अब देखिए मैं अगर इसको भाग को, ये तो सॉल्व हो जाएगा अभी, अभी मैं अगले स्टेप में एक स्टेप गायब कर रहा हूँ, ये तो अभी सॉल्व हो जाएगा। छः सत्ते बयालीस बटा नौ, इसको मैं लिख दूंगा। उसी इसके बाद क्या ऑफ के बाद डिवीजन हमें सॉल्व करना है तो इसको भी कर लेते हैं। एक बटा तीन, जब ये इसको हम भाग को गुणे में बदलेंगे तो क्या वैल्यू ये रिवर्स हो जाएगी, दो बटा तीन है तो ये क्या हो जाएगा तीन बटा दो प्लस चार बटा तीन गुणे पाँच बटा तीन माइनस छः सत्ते छः सत्ते बयालीस बटा नौ, ठीक, ये इससे कट जाएगा, यहाँ बचेगा एक बटे दो, यहाँ प्लस पाँच चौका बीस बटा तीन त्रिका नौ माइनस बयालीस बटा नौ, इसी को सॉल्व कर देंगे, हमारा क्या हो जाएगा उत्तर हो जाएगा। एलसीएम क्या हो जाएगा अट्ठारह, नौ दूना अट्ठारह नौ और नौ दूना अट्ठारह बीस दूना चालीस माइनस नौ दूना अट्ठारह बयालीस दूना चौरासी, बताइए इसका फाइनल उत्तर क्या हो जाएगा? इसका फाइनल उत्तर हो जाएगा ये, इसको जब इसमें से जोड़ देंगे क्या हो जाएगा, चालीस और नौ उनचास, उनचास में से चौरासी घटाएंगे क्या निकल के आएगा, पैंतीस, ठीक है, माइनस का पैंतीस बटा अट्ठारह, क्योंकि उनचास एक पचास होता है, यहाँ चौंतीस और एक वो पैंतीस हो जाएगा, पैंतीस बटे अट्ठारह। अब इसको क्या करना है हमें, ये अट्ठारह से ज़्यादा आया, अंश अट्ठारह से ज़्यादा आया, यहाँ देखिए सब जो है कम है अट्ठारह से, तो इसको ऐसे लिखा गया, ये अट्ठारह से अंश ऊपर ज़्यादा है तो इसलिए को सही बटे में लिख दिया है। इसको भी हम सही बटे में लिखेंगे तो भाग देंगे, दो बार में तो जाएगा ना, अठारह दूना छत्तीस हो जाएगा, एक बार में जाएगा, माइनस का वन, अठारह का नंबर अट्ठारह बचा क्या, दो बीस होगा, पंद्रह दो सत्रह बटा अट्ठारह, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन हो जाएगा, ए ऑप्शन। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। दिया है पाँच सही एक बटे सात, ठीक, पाँच सही एक बटे सात, डिवाइड के साइन दिया है एक सही पाँच बटे सात का हमें निकालना है दो सही एक बटा तीन। ऑप्शन है, एक ही लाइन में लिखते हैं ऑप्शन, एक सही तीन बटे सात, बी ऑप्शन है दो सही तीन बटे सात, सी ऑप्शन है एक सही दो बटे सात और डी ऑप्शन है हमारा एक सही तीन बटे सात। चलिए इसको सॉल्व करते हैं। इसको सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले BODMAS रूल लगाएंगे, ब्रैकेट तो है नहीं, ऑफ है तो ऑफ करना पड़ेगा। इसका क्या, हम अभी ये डिवीजन का सॉल्व नहीं करेंगे, इसको क्या लिखेंगे, पाँच सही एक बटा सात है, ठीक है, ये डिवीजन को ऐसे ही रहने देंगे, पहले का को सॉल्व करेंगे। इसी टाइम इसको गुणा कर लेते हैं, सात एक नम सात और पाँच बारह, बारह बटा सात का मतलब क्या होता है, गुणा होता है, तीन दूना छः एक सात बटे तीन हो जाए, तीन दूना छः एक सात बटा तीन। अब इसको भी लिख देते हैं, पाँच सात पैंतीस एक छत्तीस बटे सात, ठीक है, डिवाइड बाई, अब इसको बताइए क्या आ जाएगा, ये सात से सात कटेगा, तीन चौके बारह, क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा। अब इसको क्या लिखेंगे आगे, ये क्या हो जाएगा बताइए, छत्तीस बटा सात है। अब भाग को जब गुणे में बदलेंगे, क्योंकि अब का सॉल्व हो चुका है, का के बाद हमें क्या करना है, डी डिवीजन, भाग देना है तो भाग वाला सॉल्व करते हैं। अब भाग को जब गुणे में बदलेंगे तो चार है ना, तो एक बटे चार हो जाएगा, क्या हो जाएगा, चार नवा छत्तीस, यानी नौ बटे सात, नौ बटे सात यहीं भाग भी दे देते हैं। क्या अंश जो है हर से ज़्यादा है तो इसको सही बटे में लिखेंगे, ठीक है, मिक्स्ड फ्रैक्शन, इसको इंग्लिश में बोला जाता है मिक्स्ड फ्रैक्शन। तो सात दूना चौदह हो जाएगा, दो बार ज़्यादा हो जाएगा तो एक बार में जाएगा सात एक नम सात, बचेगा क्या दो, दो बटे सात, ये हमारा उत्तर हो जाएगा। कौन सा ऑप्शन है, एक सही दो बटे सात, सी ऑप्शन। ठीक है दोस्तों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, शेयर करिए, ठीक है, ताकि मैं आप लोगों के लिए अधिक से अधिक वीडियो ला सकूं। ठीक है, धन्यवाद। अगली बार मिलते हैं अगले कुछ क्वेश्चंस के साथ। नमस्कार।